में विरेजर आठो टैनेंट मेंटर हूँ, प्रोड्यूसर हूँ, जॉइन फिर्मस अकाडमी, जॉइन फिर्मस प्रोडक्शन से, हम लोग ने शुरुआज की है कि स्टुडेंट्स को लेकर जो नए आठिस्स आ रहे हैं, उनको लेकर शॉट फिर्म बनाई जाएं, लेकिन वू बिलकुल कमर्शल बे में बनाई जाएं, तो प्रपर लोकेशन लेके, प्रपर कास्ट अट क्रूव के साथ, प्रपर डिरेक्शन के साथ, पुरे मार्केटिंग टरम्स जो यूज होते हैं प्रडक्शन में उसको लेकर ही फिल्म बनाई जाए. वो एक student project ना हो, के commercial project हो, क्योंकि मेरा यह मानना है कि जो classroom में experience दिया जाता है, वो experience तो important होता ही है, लेकिन जो floor पे experience मिलता है, वो totally different होता है, और वो भी एक student को अगर मिल जाए, तो उसके लिए बहुत सुविधा हो सकती है, क्योंकि जब वो पहली बार shoot पे जाता है, कोई भ सकती है, तो बड़ा nervous होता है, थोड़ा सा डराव होता है, लेकिन अगर वो experience उसको training के दोरान ही मिल जाए, तो बहुत अच्छा हो सकता है, और उसके साथ साथ उसको एक digital exposure भी मिलता है, क्योंकि आज digital world है, तो उसका presence होगा, तो उसको फाइदा हो सकता है, उसको एक work link मिल स ताकि सबका मिला जुला कि एक ऐसा project बने जो उनको भी फाइदा पहुचा है, अनुभव के उस पे भी commercial फाइदा भी पहुचा है, और as a student, as a artist, as a actor, satisfaction भी दे कि हाँ मैंने सीखा तो मैंने कुछ किया भी, तो इसी उद्दे से ये short films शुरू की गई है, जिसको की joint films original जो की channel पर रिलीज हो रहा है, और इसके साथ साथ और भी channel, जैसे Reliance के YouTube channel पर रिलीज हो रहा है, इसके साथ MX1, MX Player, Hangama और बाकी OTT पर भी ये बहुत जल्दी इस तरह की short films हमारी रिलीज होनी शुरू हो जाएगे, तो मेरे साथ इंफल्म्स के डिरेक्टर है, रमेज जी, जो की industry से इडिर हैं, बहुतिक जी, और बाकी आटिस्ट भी हैं, और मेरे इमाना है कि जो पहले स्वाद होता है, मीडिया का, वो अगर एक्टर पहली बार में चक लें, तो जड़ा मोटिवेशन बढ़ जाता है, क्योंकि इसके लिए उनको काफी वेट करना पड़ता है, और उसके क्लास में ट्रेनिंग मिलती है, लेकिन वो इस बच्चा जब इंडर्स्टी में कैमरे के सामने आक्टिंग करता है, तो वो डर जाता है, तो वो उसका डर निकालना जरूरी है, तो यहां पे हम लोग क्या कर रहे हैं, बच्चों को जो डर वो डर निकाल रहे हैं, और मुझ वैसान ही कि मानने च्टे से कंबरे में में यहो लोग काई शोटा हूए, कि अचरता हैं, पर वो डर बाकाईदा हैं, जो भी लोकेशन होते हैं, और तो यहां टाकनिशनों कि काम रहे हैं, हम लोग ब्रोपर खर्चा करते हैं और स्टूडन् intens اपर शूर्ट में इस तरह होता है हम लोग कल बड़ शूट के लिए वहां पर आपको किस तरह से इ Dae Bassi Ta अंड जात है तो फिटोडन आपके सामने स्टूडन करती हैية परफेक एकड़ रेडी होता है, उसको कोई दिक्कत नहीं होता है, बाकी जगर में कभी कभी हम लोग, जैसे मैं तो इंड़स्ट्री में कही सालों से काम करता हूँ, लेकिन जब कोई नया बंदा आता है, तो बहुत प्रोबलम होती है, पसीना पसीना हो जाता है, तो उसको प कुलाइफ प्रेणिकी काभएश्ट्री में को पतादा सालों से कंवधश्ट्री में करता है, अब सब्सक्त बांड पर इसको नहीं होता है, टावत फिल्में बना बंयाई सबग करता है दिखानें, ब्सक्राडफिशन, थैसे ठेट दूब इन सबस्तिकों लिए मंचे अच्छा कासरा हम लोग उनके उपर ऐसा भी इन्वेस्ट कर रहे हैं, ताकि आज जो भी यहां पर जोएन फिल्म में स्टूड़न आये, वो बाहर निकल गए अच्छा अपना एक फ्यूचर वो बनाएगा इक और चीज मैं जोडना जाओंगे, जो जोड़ना चाओंगा जोहने कि स्टूड़न कहीं भी जाते हैं, थोड़े दिन में मैं उसे सामने में उनके समिन करने लगते हैं, लेकिन जैसे ही बाहर घाते हैं तब प्रव למ़ते हैं, तो जो न्या है Politik जो हम घंन चाहीं जो मैं व कर दोặc ऐसा पे पड़िदी है क्या है. Means कि सारे च्छलास्रूम की उती है आपर मिलती है तो जो वहाँ पर आते हैं तो निक पता है क्या यहां पर केमरे के सामने की एक्टिंग करना है तो भाइप बच्चार आते हैं तो 99 परसेद रोग मुझे रोग तो जो इसे पर इसे लिग क्लासरूम पर से यह पर पोफ्रेक्ट मुझे करना है। यहां पर एक प्रफ्रेंस रहा है उनकों इसाथ ? नभर फे अच्छा एक्सपरेंस हो जो 넌 बच्चा आते हैं तो भोगी बच्ची आते हैं उसका साथ है इसा एक बकूश्वा ड़ना सी उपर बैंट Alrighty खोले होते हैं अर्बघ बादे दो ढूंटे डाचत कर लिथे MARY लेकिन जब यह बच्ची आते हैं, कभी कोई इनमे से भी हम लोगों सीखने मिलता है। जोटी सब्सक्राइब है। सारे जिसने भी आपने यह फिल्म आप यह लोगों ने देखिये। अधर अःटिस्त आपे अधर्म बाश शाल अधर्म डुटाइप यह तो इसी आड़ी के आड़िस्त हैं? यह इसी आड़िस्त आड़िस्त हैं तो बाहर आज़ी देखिया है मैं नहीं तो पूरी तरह से हमारा धिर्टिकेशन है कि भाई अगर आप हमारे पास आएगे तो हम फिल्म भी देंगे, वैब स्रीज देंगे, सॉंग देंगे, क्या इस तरह की भी बिल्कुल ये सवाल में चुपा हुआ शक है, हमारे यहां ऐसी कोई भी गरेंटी वर्ड यूज कभी भी हम लोग नहीं करते हैं, मेरा परसनल मानन एक पती हैं कि कितना मीनिट की फिल्म होते हैं, कोई बारा मिनिट के होती हैं, को इथा ये पहली बार जो आएफ स् tuv जोरेशन की होती हैं विल्मेट पर दिजिटल प्लैपमुंगा. अब ही अगी अगी प्रोजेक्ट पर दिपेंड करता है, अभी जो हमारी बात ही है वो अब ही जो भी तक है वो तक रही है वो बहुता है? एक वजय दिया है दो कि चुछ हो लोगों को श्राइशन है तो उनके रिलेड़ यह है जिसे ब्लेक-मेल है व commence涵ा पते बुछे जयुक्ते मज़ निघ को अथर लोगों को समझ्स्या होती है उसके उपर है तो मैं आपको यही बोलूँगा, ज्यादा मैं स्टोरी आपको बताऊंगा नहीं, आप देखो के तो अच्छा लगेगा जा नाइट स्कूल इसके वारे में तोड़ा तो गरीप करिये कि क्या है, इसके वारे में कुछ होता है इसके नाइट स्कूल इक ऐसी कहानी है, कभी कभी क्या होता है, लोग एजुकेशन मालब नहीं लेते हैं, उनको दिल में कही ना कही एक छोटी नहुगरी कर रहा है, कुछ भी कर रहा है, तो थोड़ा बहुत पढ़ा लिखा होता है तो यह स्टोरी वैसे लड़कों के उपर रिलेटेड है, बलब जो टाइम पास कर रहा है, लेकिन कही ना वे उनको लगा रहा है, कभी कोई जा रहा है, तो उसको देखके, उसको फील होगा है, शायद मैं पढ़ा होता तो अच्छा होता है, आज यहाब मैं टाइम पास नह क्या है, तो यह कंटेंट है उसका. वही यहां पर सिखाया जाता है, उस पर जादा जोर दिया जाता है, और उसके साथ साथ एक production house है, हम लोग web series production करते हैं, मैंने भी पहले feature films भी बनाई है हिंदी में, बोजपुरी में, और corporate के लिए बहुत सारा काम किया हुआ है, और अब ये, इसके साथ साथ हमारा की YouTube channel भी है जो की aware करता है, motivate करता है, guide करता है, सारे नए कलाकारों को पुरे हिंदुस्तान बर में और हिंदुस्तान से बाहर भी जिसके अभी तकरीबन 2 million subscriber base होने वाला है, तो उसके थूरू भी हम लोग awareness पहलाते हैं सार, आप किस तरह से जोड़े में क्या कहना चाहेंगे, आपकी कुछ add करिए? मैं as an editor जोड़ा हूँ, इन सब short films है और short films है, but मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, कि हम क्या करते हैं, जो actors इसमें act कर रहे है, वो student है, तो जबी सिर्फ editing, acting और production यह सब कुछ नहीं रहता है, actor को जानना, जब आप post production भी actor को जानना बहुत जरूरी रहता है, क्योंकि post production है कैसी चीज है, जहां पर अगर कोई भी actor को पता चल गया कि मेरी continuity mistakes हो रही है, मेरी dialogue किदर problem हो रहा है, मैं कहां पर गलत expressions दे रहा हूँ, वो सब हम edit में हमको knowledge देते हैं, जैसे कि इसमें last night school का example ले लो the night school का, कि इसमें जो actors हैं, उनको हम edit पर भी बता दें कि आपकी कहा कहा mistake हम यहां पर भी teaching दिखाते हैं, कि कैसे आप इसको improve कर सकते हो, ताकि यह in house हमने इसके लिए कि है सब कुछ ताकि जो actor यहां पर सिखने आता है, या कोई भी film maker यहां पर सिखने आता है, उसको पता चले कि कहां पर मैं lack कर रहा हूँ, कहां पर मैं अच्छा कर रहा हूँ, तो यह सिर्फ मैं ऐसा ही नहीं जूड़ा हूँ, मैं पहले भी बोल रहा कि सिफ एडिटर की तरह नहीं जूड़ा हूँ, मैं इसमें as a mentor भी जूड़ा हूँ, लास तक कि कहां तक हम इसको product को अच्छा लेके जाए, और यहां पर जो technical बात आती है, जो editing style हो गया, color grading style होआ, वो Hello, मेरा नाम पांडप सुर्यवनशी है, मैं बिहार से हूँ, और मैं जोएल गिम्स का student हूँ, मैंने यहां से acting सिखी है, मुझे यहां से काम भी मिला है, और अभी मैंने एक short movie में जो काम किया हूँ, यह the night school में, क्योंकि मैं मेडिया के सामने यहां परस टाइम हूँ, तो मै मैं काफी नडवस हूँ, काफी अच्छा experience है इसका और मुझे सेट पे काफी चीज़ सिखने के लिए भी मिला यहां से, क्योंकि मेरा इसमें एक blackmailer का character था, और मैंने उसे अच्छी तरह से निवाने का courses किया, हमारे director sir, रमेज जी ने काफी चीज़ बताया मुझे, और अच्छा, मेरा नाम आशिष बिस्ट है, जब मैं कॉलेज बे था तब मैंने इंटर कोलेजी ड्रामा competition में भाग लिया था, और कुछ एक ड्रामा भी किये थे, लेकिन उसके बाद 25 साल में corporate world में रहा, 10 साल state bank में, और 25 साल मैं access bank में था, तो मेरा acting से पुरा नाता छुट ग आपकोस मैंने acting का कोर्स किया, और आपकोस देट डबिंग का कोर्स, यह दोनों कोर्स किये, और मुझे अफकोस पब्लिक में बात करने का कोई प्रॉबलम ने, बिकॉस आफ बने अदर्रेसिं गैधरिंग, लेकिन camera face करना, यह अपने आप में एक चैलेंज है, क्योंकि यहा रमिज साब तो बहुत यच्छे director है, बहुत cooperative है, हसी मजाग भी करते थे, हमने अगर कुछ गल्तियां भी कर ली तो उसे समझाते हुआ हसी मजाग में समझाते थे, तो वो मुझे बहुत अच्छा लगा, एक घरेलू माहूल था, जब हमने शूट किया, मैं ब्लैक मेल में ह तो अहां है, आठाड़ी अजा नियुक्त वांते बना नुग को शादे यह पिक्चा लगे, तो थे तेंक यू जाए पानम थे लिए जित पर मध साथ ह। पाएंगे पहला सवाल था आठ दिन के बाद ही मुझे एक शॉट भी मिली ती यही शूट हुई थी तो लगा कि यार इजी लिए हो जाएगा बड़ तीन मारे के बाद हमारा शूट प्रॉपर ऑडिशन हुआता यह साही नहीं कि स्टुडेंट याके थे तो उठा लिया हाँ पाचलो होगा है नहीं यहां पर टॉपर रहे स्टर ने आडिशन लिया था और जब अंधी करेक्टर में जा रहे थे उन्हीं को स्लिक्ट हुआ था पिर जब बाहर गए और जब शूट हुआ तब पता चला कि हां कंफर्ट जो होता है उसके बार इंड़स्ट्री में कैसे क काम किया जाता है वो भी उन्हें सीखने को मिला उनसे और सर का भी दन्यवाद देड़ दो साल से में उनको फॉलो कर रहा था उचसे बहुत कुछ सीख निकल मुला तो थैंक्यू आपका भी दन्यवाद हलो मेरा नम विशाल विश्व कर्मा है और मैं जॉइन फिल्म के साथ कुछ करिबन एक साल से जुड़ा हूँ मैं सबके दरा प्रैक्टिकल क्लास नहीं किया मैं ओनलाइन क्लास किया हूँ जॉणत निंका उसमें भी जैसे इनोंने बोला कि आउडिशन लिए गए थे मेरे भी ऑनलाइन में 200 बच्चे थे उस तेम पे जब अडिशन लिए जा रहे थे तो मेरा उसमें सिलेक्शन हुआ था और यहां आने के बाद जब एक्स्पिरियंस की बात करूँ तो मैंने कभी कैमरा फेस नहीं किया है प्रोफेशनली तो जब सेट पे ऑन सेट जब कैमरा मैंने कभी किया नहीं था कि कैमरा के सामने खाले किसे व्यूंत अच्छीत तो आफ लोगे अप्तेक झाले को नयाइच नाम खूला अनध कर दाऊच्तर है तो और यहां प्रोफ लोग देखिए जैसा पीड़बेक मिलें था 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 तो मेरी यूपी टे उन्वेसे भी है फेमस है अविधी लेंगवेश तो इसी हिसाब से मैं आया यहां पर कास्टिंग हो रही थी तो सरह जो कास्ट कर रहे थे तो मुझे देखा तो उनको लगा कि कुछ कर पाएगा बंदा मैं तो पहली बा मैं फार्स टाइम मेरा यहां कुछ करूंगा कुछ नहीं मुझे कंफ्यूजन थी पर सर ने मुझे हिम्मत दी कि नहीं करो तुम देखते हैं जो होगा तो मैंने गया मुझे बहुत प्यार से समझाया उन्होंने सौट फिल्म में और मेरा करेक्टर है शेरिंग आटो में मेर पांच दिखा देख हैं तो इसमें भी ऐसा रहता है कि जो आप सौट फिल्म देने है यह कैसा है देखिए सलेक्शन प्रोसिजर से इंडस्टी का है वही प्रोडॉक्वल हम भी फॉलोग होता है वह कायदा अडिशन में जो जो सलेक्ट होता जाएगा वो एक बार भी हो सक में पर साइस को इसको उसको आइसा नहीं लगना चाहिए वो कि मैंट्सेट उसका नहीं बनना चाहिए जैसा कि अभी मुंबैी में ही नहीं बल्खी ने यौन की यहां करा भी स्टेउ उं जारे है तो इंडो Cum Esc पंजाब में समय जी पंजावी में में लीड कर रही है 42 एर्स की हैं और करीब 20-22 लोगों के तो मैं जॉब चुड़ा चुटा हूँ इसमें से आप कई लोगों के इंट्रूइस देख सिपये होंगे इनको मैंने ट्रांजिशन दिया क्योंकि मैं हमेशा बोलता हूं कि हम सिर् अप्सुल आक्टर का माइंड सेट बनाते हैं क्योंकि यहां पर जो स्ट्रकल है वो साइकलोजिकल जादा है उसको कैसे टीट किया जाए जब डाउन फॉल आए डिप्रेशन आये डिसपाइंटमेंट मिले उसको कैसे डीट किया जाए उस पर भी काम किया जाता है इसको क्योंकि यह टेक्निकल एक्टिंग है उस पर फोकस करते हुए सुच्छाओं सुच्छाओं एक्टिंग मैथड जो हमारा 2019 में था जो की पैसलर आयमाजॉन पे जिसको मैंने लिखा था उस पर बेस्ट करके ही पूरा सिलिबस तैयार किया है क्योंकि वो हीमन वीवेर और हुमन साइंस पर बेस्ट है इसलिए इंस्टन्ट रिजर्ट लेता है कि अगर कोई दस मेंट एक्सराइज करेगा वोकल की तो उस टाइम पे सारे स्टुडेंट्स की वोईस में चेंज वो खुद फील करेगी वड़ा इस तरह की बहुत सारी एक्सराइज है तो उसको हम ध्यान देते हैं फिर साथ में ये भी है कि ये अकेली अकेडमी जहां पर डबिंग क्लास भी दोती है और बकायदा स्टूडियों में प्रैक्टिकल ही करा जाती है इस फिल्म में भी डबिंग कराई गई तो डबिंग भी सिखा दी जाती इसलिए कि अगर उनको कल को सर्वा हैं मुखमाई में देते हैं साथ चीज ठीक है सार लगी बाद आती है वैसे हैं फिस माकी मुखमाली के आप ये कह सकते हैं उनकी फिस के मुकाबले हमारी फिस थर्टी परसेंट है विद इस एक्सपोजर की डबिंग भी स्टूडियो में सिखाई जा रही है प्रजेक्ट भ गाइडश कोई जा रही है मतलब अगर स्टूडन एक साल बाद शे महिने बाद कभी भी प्रॉलम में आता है उसको कोई डिसीजन लेने में भी क्या नेपोडिजम सिंपल सा है कि माबाप के अनवव का experience का फायदा उनके बच्चों को मिलता है तो जो मेरा अनवव है पच्छी साल का इंडस्ट्री में वो मैं अपने आकड़मी के बच्चों को तो दूँगा तो वो नेपोडिजम का फायदा काफी आउटसर को मिलने वाला है जो उनसे वो तो तो तैबात है लेकिन ये एक शुरुआत है इसको हमको एक शुरुआत की तरह देखना चाहिए मैं यह नहीं मानता कलाकार कलाकार होता किसी भी इस्टूट से निकले कहीं से भी निकले कमिटमेंट है तो उसमें इन्होंने सारे इस्टेबलिश आर्टिस्टों के साथ ही काम कि और उन लोगों का भी फीडबैक मेरे को बहुत अच्छा मिला था कि सबने बहुत अच्छे से काम किया कि यह था कि यूट्यूब पहली बार जो अपना चैनल शुरू किया जो अवेनेस केंपेंट था और उसको लोगों का बहुत प्यार जहां पर एक तरफ डाक साइड आउड बॉलिवूड ब्लैक साइड आउड बॉलिवूड चल ला था वहां पर मैं यह बताना है कि कोश्च कर रहा था कि इंडस्ट्री में अगर काम करना है तो किन किन बातों का ध्यान रखना है कैसे मेहनत करनी है क्या एक्च्छोल चीज है जिसके उपर आपको काम करना पड़ेगा मैंने यह बताया कि कुछ बेसिक तक लाइव गया डेली इसलिए कि जो आर्टिस लोग हैं वो डिप्रेस ना हूँ क्योंकि उस टाम पे सोशान सिंग वाला केस भी हुआ था बहुत सारी जीने अगेंस में चल लही थी मैं डेली लाइव गया और ये जॉइन फिल्म के चैनल के इतने वीडियो हैं कि अगर कोई कि देख ले तो मैं इतना तो समझ सकता हूँ कि इसकी तीन पांसाल की स्टगल कम हो सकती है लड़के भी और कम दिख रहे हैं आपको जो इस फिल्म में है विकॉज यह भी अच्छी वायत है कि कुछ काम कर रहे हैं कुछ घर कर हुए है और गल्स भी है गल्स ने काम किया हु अच्छी अच्छी ओड़के अट-गी गडिया वजब आधू अच्छी जय है तो मिल्स ने अच्छी ने